हाय चैम्प्स, मैं आपका दोस्त ये सुनील आप सबके सामने आया हूं आज AIR 1 की सर्टिफाइड कॉपीज के साथ। जी हां दोस्तों, हम ड्यूरिंग the session जब आपके साथ बैच लेते हैं तो आपको बहुत बार प्रेजेंटेशन की टिप्स बताते हैं, बहुत बार हम आपके साथ शेयर करते हैं कि आपको एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, कैसे प्रेजेंटेशन करनी चाहिए, ये सारी बातें आपके साथ करते हैं। तो दोस्तों आज हम आपके साथ जीता जाता एकदम सर्टिफाइड प्रूफ है ना कि भाई हमारे जो स्टूडेंट AIR 1 Kushagra ने अपने पेपर में एग्जैक्टली करा तो उसको हम कैसे व्यू करते हैं या उसने ऐसा पेपर में क्या करा कि scored very well in the exam. तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपके साथ पहले आज कॉस्टिंग का सब्जेक्ट लेकर आया हूं। तो अभी हम सबसे पहले बेटा कॉस्टिंग के पेपर को एनालाइज करते हैं। तो भाई कॉस्टिंग के पेपर में सबसे पहले हमारे पास 30 मार्क्स के एमसीक्यू हैं। तो एमसीक्यू आपको ओएमआर शीट में फिल करने होते हैं। तो ये जो एमसीक्यू भाई हमारे कुशाग्र ने फिल करे कॉस्टिंग में, बता दूं, ये देखो भाई, he got 30 out of 30 in the OMR। तो भाई आप देख लीजिए मार्क्स ऑब्टेन्ड हैं 30 आउट ऑफ 30, पूरे के पूरे 30 मार्क्स, ठीक है। अब आप देखिए, एक तो भाई की राइटिंग थोड़ी अच्छी है, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे बेटा, राइटिंग होने अच्छे होने का मतलब है कि जो वो लिखता है, जो भी उसने पेपर में लिखा वो क्लियरली अंडरस्टैंडेबल था। मैं बहुत बार बच्चों को बोलता हूं, अगर मान लो किसी की राइटिंग उतनी अच्छी नहीं है तो बेटा बीच में स्पेस थोड़ा सा दो वर्ड्स को, ताकि जो आप वर्ड लिख रहे हो वो अच्छे से समझ में आए। आप यहीं से इस बात को ऑब्जर्व कर सकते हैं। ये देखिए, ये सब पेन से लिखा हुआ है, तो भाई आपको यहां से दिख रहा है the presentation part. मैं हमेशा बोलता हूं जितना सफाई से लिखोगे, जितना एग्जामिनर को सीधा सीधा समझ में आएगा, बड़े तरीके से समझ में आएगा बेटा, उसके लिए ये काम बहुत आसान हो जाएगा। वो आराम से मार्क्स भी देगा क्योंकि उसे समझ में आ रहा है। बहुत बार बच्चा सही करता है बट एग्जामिनर को समझ ही नहीं आ रहा भाई लिखा क्या है, तो एग्जामिनर भी मार्क्स कैसे देगा भाई, जब समझ में आएगा तभी तो मार्क्स आएंगे, है ना। तो बेटा अगर हम यहां पर देखें तो ये रही बेटा ओएमआर शीट जो उसने अपने आंसर्स करे थे। एंड जब ये आंसर्स आए हैं तो आप देख लीजिए he got 30 out of 30, 15 MCQ आते हैं बेटा, दो दो नंबर का एक, 30 मार्क्स, ठीक है। ये तो हो गए हमारे ओएमआर की बात। अब चलते हैं मेन आंसर शीट पर। तो बेटा अगर मैं मेन आंसर शीट पर आपके साथ वार्तालाप करूं तो ये देखिए बेटा, हमारी मेन आंसर शीट यहां से स्टार्ट होती है। मैं हमेशा आपको क्लास में भी ये बात बोली है, जब भी आप अपना आंसर करें क्वेश्चन को बेटा सेंटर में लिखें, क्योंकि बहुत बार आप यहां पर बेटा क्या कर देते हो, इसको टाई कर देते हो, तो पढ़ने में दिक्कत होती है कि कौन सा क्वेश्चन स्टार्ट हुआ। तो it's better To start your answer with heading in the centre. तो ये देखिए बेटा सेंटर में हेडिंग आ गई। चलो ये कोई इतना मैटर नहीं है बड़ा, बट ठीक है, स्टिल हम प्रेफर यही करेंगे। आप देखिए बेटा, आपको क्लास में मैंने बार बार बताया था कि जब भी आप पेपर में एक ही क्वेश्चन आएगा, जैसे EOQ, ये पहला क्वेश्चन आप देख लीजिए, EOQ का फर्स्ट क्वेश्चन है। EOQ में मैंने आपको बताया आप डायरेक्टली लिख देंगे AOC, नहीं, पहले A का मतलब लिखना पड़ेगा। भाई ने लिखा एनुअल रिक्वायरमेंट, C का मतलब लिखा, O का मतलब लिखा। अब एक बार मतलब लिखने के बाद AOC आप पूरे क्वेश्चन में कहीं भी यूज करिए, अब एग्जामिनर को समझ में आता है कि ये इसके मतलब है। आप देखिए बेटा क्लियर क्लियर उसने भाई ने कैलकुलेशन भी लिखी है, आप ये नहीं लिखते तो भी चल जाता, ये यहां से भी काम हो जाता अमाउंट्स लिख के। आपको ये भी समझाया है it is a step wise marking. आप देखिए बेटा यहां पर लिखा हुआ है 1A step 1, मतलब 1A का स्टेप 1 क्लियर है तो इसे 2 मार्क्स मिल गए स्टेप 1 के। EOQ इसने निकाला। जब आप EOQ का नंबर निकालते हैं उसके आगे ये लिखना पड़ता है, ये यूनिट्स है या लीटर्स है या केजी है या नंबर्स है, क्या है। तो देखिए यहां पर साइकिल लॉक्स इसने पूरा का पूरा लिखा। That is what we always suggest to you. जब भी हम आपके साथ मॉडल आंसर या जब भी हम आपके साथ पेपर पॉइंट डिस्कस करते हैं बेटा, सेम चीज we explain in the class to everyone. देखिए बेटा पहले रीऑर्डर लेवल निकालना है, he had written the formula और the concept जो हम आपके साथ कहते हैं, पूरा पूरा कॉन्सेप्ट इसने लिखा, then calculation करके दिखाया, he got the marks. आगे देखिए बेटा इसी प्रकार से ये देखिए पहले कैरिंग कॉस्ट, क्योंकि यहां सेफ्टी स्टॉक वाला पॉइंट था जो आपको मेरे को यहां से दिख रहा है, सेफ्टी स्टॉक वाला पॉइंट था जो बेटा क्लास में करवाया, इसका एवरेज नहीं होता, ये सेम और OS/2, आप इन दोनों को कंबाइन करके CC per unit per annum जैसे हम लिखते हैं वैसे भी कर सकते थे। So finally cost at EOQ निकाला, कॉस्ट एट डिस्काउंट पर निकाला। आप ये टेबल में कर सकते हैं, वो ज्यादा बेटर प्रेजेंटेशन होती जैसे अपन ने करी हुई है। तो यहां पर कॉस्ट is decreasing. अब आप थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे बेटा, यहां पर उसने एक कटिंग करी है, अगर आप यहां पर देखोगे ध्यान से, ये देखिए बेटा इसकी एक कटिंग भी है। मैंने आपको समझाया बेटा कटिंग हो रही है कोई दिक्कत नहीं है, आप एक लाइन मारी है जैसे इस भाई ने मारी है और अपना करेक्ट वर्ड लिख दिया, ऊपर लिखा साइड में लिखा, डज not matter. But अगर कोई कटिंग भी हो रही है तो प्रॉपर तरीके से दिख रहा है, विजिबल है कि आपने क्या करा है। बहुत बार यही होता है कि बच्चे की कॉपी में विजिबिलिटी का इशू आ जाता है, भाई एग्जामिनर भी कैसे चेक करेगा जब उसे पढ़ने में ही नहीं आ रहा। तो आप देखिए कितने सही तरीके से इसने प्रेजेंटेशन करा और आप देखेंगे बेटा इसे स्टेप वाइज मार्क्स मिलते जा रहे हैं। तो आपको समझाया है बेटा कॉस्टिंग में, FMSM में, सब में स्टेप वाइज मार्क्स हैं। आप देखिए स्टेप वाइज मार्किंग इसकी होती जा रही है। सिमिलरली बेटा और आगे बढ़े, ये देखिए 1B, अब अगला क्वेश्चन आ गया 1B आ गया, 1B साथ में आ गया। 1B में हमारे पास ये जॉइंट प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट का क्वेश्चन है जो दिख रहा है। तो ऐसे ही क्लास में बेटा हमने करा है, पहले जीसी निकाली है, फिर हेडिंग डाली कि मैं करने क्या जा रहा हूं, स्टेटमेंट। इसने स्केल यूज नहीं करा है, हाथ से लाइनें खींची है। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि आप स्केल का ज्यादा यूज करें, उससे और बेहतर प्रेजेंटेशन निकलेगी और कॉपी और अच्छी लगेगी आपकी। ठीक है बेटा, ये देखिए भाई ने अपनी पूरी की पूरी प्रेजेंटेशन करी है। जहां कैलकुलेशंस दिखानी है वहां ब्रैकेट्स में आपको कैलकुलेशन दिखाई है, similar manner as we do in the class. जहां पर कोई कैलकुलेशन करी है, जैसे रेशो में बांटना है, we always say कि भाई कैलकुलेशन वाला पार्ट लिख के दिखाना है, जैसे अपन क्लास में करते हैं। बहुत बार बच्चे कहते हैं सर ये क्यों दिखाना है? बेटा ये दिखाना है आपको, this is kind of a working note और working which you have to present. आप देखिए पूरे प्रॉपर तरीके से। अब वेरिएबल कॉस्ट के ऊपर उसने कुछ लिखा है तो उसने ब्रैकेट में लिख दिया भैया नोट को रेफर कर लेना। अब नोट क्या है, ये रहा बेटा एक तरह से कि वीसी मैंने निकाला कैसे है, उसने वीसी का अमाउंट अलग से निकाल दिया। आप इसको यहां भी मर्ज कर सकते हो अलग अलग लिख के, बाद में इसने रेशो में बांट दिया। तो presentation yes you can modify, but the thing is आपको बेटा यह समझना है कि प्रेजेंटेशन इस तरीके से करें जिससे कोई भी आपकी कॉपी को आराम से समझ पाए, उसमें क्या लिखा हुआ है ये बात उसको समझ में आए। वंस it is clear तो आपको नंबर पूरे मिल जाते हैं। और देखते हैं बेटा आगे, ये देखिए अगला आ गया, स्टेटमेंट बना दिया इंक्रीमेंटल प्रॉफिट और लॉस की। तो यही हम करते हैं after processing, without processing, incremental revenue, FPC, profit और लॉस। आप देखेंगे इसने बिल्कुल साफ साफ क्लियरली लिखा हुआ है, हेडिंग डाली है, कॉलम्स की हेडिंग भी डाली हुई है। अगर मैं प्रेजेंटेशन वाइज बात करूं, सो वेरी बेटर प्रेजेंटेशन। ठीक है, अब साथ में कंक्लूजन भी दिया है, आप देख लीजिए बेटा, बिना कंक्लूजन के काम नहीं होगा। अगर आपसे कोई रिकमेंडेशन या कोई एडवाइस पूछी जा रही है, so you have to provide the conclusion as well, क्योंकि अगर आप कंक्लूजन नहीं देंगे तो वो बेटा आंसर अधूरा लगता है, उसमें आपके मार्क्स डिडक्ट होने के एक प्रोबेबिलिटी बन जाती है, क्योंकि you have not answered all the requirement. I hope you got this बेटा। यही सारी बातें मैं आपको नॉर्मल सेशंस में अपनी क्लासेस में भी बताता हूं, बट जब एक आंसर शीट हमारे पास आती है, चेक the answer sheet, तो इसका इंपैक्ट बेटा अलग होता है, राइट। ओके, अब इसके आगे और चलते हैं। इसके आगे अगर मैं आपके साथ बढ़ूं तो यहां पर जगह बच गई, छोड़ दो। हमेशा नया क्वेश्चन आप नए शीट से नए पेज से स्टार्ट करो। तो देखिए बेटा नए पेज से हमने अब 1C अपना स्टार्ट करा। तो standard hours, budget hours, actual hours, standard. आप देखिए बेटा कटिंग हो रही है, मैं आपको बार बार दिखा रहा हूं।
कटिंग हो रही है वो होगी, नेचुरल है पेपर में, कोई ऐसा नहीं है बेटा कटिंग किसी की नहीं होगी, बिल्कुल होगी। कटिंग हुई है बट हमने उसको सही तरीके से प्रेजेंट करा and we have got the correct version. और हमने पूरे कॉन्सेप्ट भी लिखी है, बिना इसके मार्क्स नहीं मिलते, इसको लिखना पड़ेगा। सिर्फ नंबर्स की कैलकुलेशन ना करें, मैं हमेशा बोलता हूं give it a proper presentation, right. आगे बेटा देखिए, ये उसी क्वेश्चन का पूरा चल रहा है, यहां पर इसकी कोई छोटी एरर होगी तो इसके मार्क्स कट गए। So finally he got the numbers, got it बेटा। इसमें 5 में से इसको 3 नंबर मिले, 2 नंबर कट गए, कोई बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए बेटा 2A operating income. अब यहां पर इसने प्रॉपर कॉलम्स बना दिए। यहां पर अगर आप देखेंगे स्ट्रेट लाइन इसने भी स्केल से खींची हुई है, हॉरिजॉन्टल लाइन आप हाथ से खींच सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी मार्क्ड होती है लाइन, उसको डार्क करना है, बट वर्टिकल लाइंस हमेशा स्केल से, जो मैं प्रेफर करता हूं, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बोला, इसने भी वही करा। अमाउंट ऊपर लिख दिया, रुपीस में है, कई बार लाख्स में होते हैं, कुछ होते हैं, ये भी चलेगा। आप देखिए बेटा इसने प्रॉपर तरीके से प्रेजेंटेशन करा जैसे अपन क्लास में करवाते हैं, और उसी तरीके से बेटा इसने अपना आंसर बनाया। ये देखिए पूरी कैलकुलेशंस करके दिखाई है, same presentation as we do in the class. और मैंने ये बात बोली भी है, जब आप लेस लिखते हैं तो ब्रैकेट्स यूज कर लीजिए ताकि फाइनल टोटल करते हुए आपको क्लैरिटी रहे कि आंसर क्या करना है, प्लस करना है, माइनस करना है एंड सो ऑन। ये सारी बातें आपको क्लियर रहें। ये देखिए बेटा he got full 5 out of 5, अगर मैं ध्यान से देखूं तो पूरे के पूरे मार्क्स इसमें मिल गए। तो भाई ऐसे ही आपको बस ध्यान रखना है। ये देखिए आपका नेट ऑपरेटिंग इनकम पर फ्लाइट वाला क्वेश्चन जो आपको क्लास में ऑलरेडी करवाया था, तो ये देखिए बेटा फ्लाइट वाला क्वेश्चन है, पूरा पूरा आपका आंसर बिल्कुल same presentation as we did. पहले वीसी निकाली, एफसी, टोटल कॉस्ट और ऑपरेटिंग इनकम। फिर बेटा इसका सेकंड पार्ट, अगर प्रपोजल आ गया तो प्रपोजल में क्या होगा, same question as we did in the class. ये तो बिल्कुल सेम ही है क्वेश्चन है ना, और कॉस्टिंग का पेपर था भी इजी यार, है ना, इस बार का हाँ बिल्कुल नॉर्मल था पेपर था, करा हुआ था सारा ऑलमोस्ट, तो आराम से इजीली मैनेज हो गया। ठीक है बेटा, अब आप देखो यहां पर ना मेन अपने को फोकस करना है कि इसने क्या ऐसा करा कि he scored very brilliant marks, ऐसा क्या करा। तो अब आपको इसकी कॉपी देख के समझ में आ रहा होगा, स्टेप वाइज मार्किंग है, लिखा साफ साफ है, स्पेस पूरा है। अब बच्चे कई बार बोलते हैं क्लास में सर इतना बड़ा क्वेश्चन आ नहीं रहा। बेटा सब फिट होता है, आपके रजिस्टर के साइज के ही होते हैं, अपन जो क्वेश्चन करते हैं वो सब रजिस्टर के साइज में करनी है। So we have to manage within that. और आपके सामने बेटा सारी चीजें दिख रही हैं, everything is visible in your notebooks. ठीक है बेटा, अब आप देख लीजिए ये कटिंग हुई है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, उसने करेक्ट करके लिख दिया। होंगी कटिंग्स, मैं बार बार यही बात समझा रहा हूं। So everyone has to watch, wait and watch. ये देखिए रिकंसिलिएशन प्रॉपर तरीके से पर्टिकुलर हेडिंग डाली, यहां पर सारे प्लस माइनस के कॉलम्स में, एंड लास्ट में अपना आंसर भी करा।
ठीक है जी। और देख लीजिए बेटा, ये इसने अपना थ्योरी का पॉइंट भी लिखा। थ्योरी में मैंने आपको बोला बेटा शॉर्ट प्रेजेंटेशन, जो एक्चुअल मैटर है बस वो दे, फालतू की रामायण लिखने से कुछ नहीं होगा। आपका कंटेंट एकदम क्लियर होना चाहिए, आप क्या बोलना चाहते हो उसमें से। लीजिए बेटा 4A आपके पास है, Process अकाउंट वैसा ही जैसे अपन ने करा था। देखिए बिल्कुल बिल्कुल प्रेजेंटेशन वैसा ही है जो अपन आपको क्लास में समझाते हैं। तो यहां से अब मेरे हिसाब से आपको बेटा बात समझ में आ जानी चाहिए कि how the presentation has to be done. हर बार कुछ नया हो रहा है तो एक नए पेज से स्टार्ट हो रहा है, सो that पिछले पेज पे क्लमजी ना हो, पिछले पेज पे कोई गड़बड़ ना हो। I hope दोस्तों पहले इतनी बात आपको समझ में आ गई है। तो ये बेटा मैंने आपको पूरी की पूरी मार्कशीट दिखाई। ये देखिए गलती हुई है, काट के दोबारा कैलकुलेट कर दिया, कोई ओवर खिचड़ी नहीं बनाई है, खचखच खचखच बच्चे कहते हैं दिख ना जाए एग्जामिनर को, ऐसे नहीं करना। छोटा सा कट मारा, आगे बढ़े, दोबारा कैलकुलेट कर लिया, हो गई गलती, कोई बात नहीं भाई, it's natural. ये देखिए बेटा कुछ गलतियां भी हुई हैं, ठीक है, मार्क्स कटे भी हैं भाई के, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए बेटा बिल्कुल आप प्रॉपर तरीके से एंट्री बनाइए, डेबिट क्रेडिट, ये देखिए डेबिट क्रेडिट, कोई ज्यादा पंगा नहीं है, सिंपल सा। इसने ऑल दो जर्नल एंट्री हेडिंग नहीं डाली, बट मैं तो यहां पर इसने डाल दी है, ठीक है, it's fine, यही हमने आपके साथ क्लास में करा था। तो अब आपको यहां से बेटा सारी बात समझ में आ जानी चाहिए। कंट्रीब्यूशन निकाला, पहले कॉन्सेप्ट लिख दिया, आंसर कर दिया, फिर productive hours, contribution, potential, same question as we did in the class बेटा। तो अब यहां से आपको बेटा बात समझ में आनी चाहिए कि आपके पास किस प्रकार से सारी की सारी प्रेजेंटेशन बेटा यहां पर बनती है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं, I am expecting कि अब आपको ये वाला मैटर बेटा बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। सो उम्मीद करता हूं आने वाले एग्जाम में आप बच्चे भी इस बार धमाकेदार परफॉर्मेंस देंगे। इन पॉइंट से आप इनपुट्स लेंगे कि हाँ यार, इन सबसे मुझे समझ में आया कि what mistakes I could avoid in my exam. So इनका सिर्फ ये पर्पज है कि आपको समझ में आए कि आपको एग्जाम में प्रेजेंटेशन बेटा किस प्रकार से करनी है एंड जबरदस्त नंबर लेकर आनी है। ठीक है, चलिए अभी के लिए bye bye, see you guys soon.
Hello everyone, क्या हाल है आप लोगों के? बेटा ज्यादा समय नहीं लूंगा, आप लोग को पता है हम यहाँ पे क्यों हैं। भाई कुशाग्र की AIR 1 की अपन ICAI की आंसर शीट को डिस्कस करने आए हैं। तुम लोग को बेटा पता है कुशाग्र ऑडिट में कितने नंबर लेके आया? ऑडिट में लाया 85। और इस आंसर शीट से हम समझेंगे उसने ऐसा क्या किया और क्या नहीं किया जिससे वो 85 लेके आया, उसे क्या करना भी चाहिए था। भाई 100 थोड़ी है, तो कहां कहां उसके नंबर गए वो भी हम एनालाइज करेंगे, ताकि हमारे जब अटेम्प्ट में अपन आंसर लिखने वाले हैं वो वाली गलतियां ना करें, और जो उसने अच्छा किया है वो तो हम बिल्कुल देखेंगे ही देखेंगे। तो आइए एवरीवन, let's see कुशाग्र की ऑडिटिंग एंड एथिक्स की पेपर नंबर 5 की आंसर शीट।
सबसे पहले you can see कि भाई टोटल मार्क्स जो दिखा रहे हैं वो 70 दिखा रहे हैं। क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि सर 30 नंबर का तो हमारा एमसीक्यू का था और कुशाग्र ने स्कोर किया 70 में से 55, 55 नंबर स्कोर किए। मतलब भाई के कितने नंबर गए हैं सर? 15 नंबर गए हैं और टोटल था सर 85, यानी कुशाग्र ने क्या किया सर 30 आउट ऑफ 30 एमसीक्यू में स्कोर किया। हमारे दूसरे रैंकर्स भी हैं जिनकी आंसर शीट भी मैं आप लोग के लिए अपलोड कर दूंगा, इसकी तो आपको ड्राइव लिंक पे अभी यहां पे नीचे लिंक पे मिल ही जाएगी। तो 30 आउट ऑफ 30 कुशाग्र लेके आया था अपने एमसीक्यू में और डिस्क्रिप्टिव में उसके 15 नंबर कटे। हम समझेंगे किधर ये नंबर कटे, क्या ये नंबर बच सकते थे, नहीं बच सकते थे। एग्जाम प्रेशर बहुत होता है बेटा, है ना, जरूरी नहीं है हर जगह ही हम नंबर बचा ले। तो आइए समझते हैं इसकी आंसर शीट को। अब देखो, सबसे पहले आंसर शीट को स्टार्ट करने के लिए मैं आप लोगों को लेके जाऊंगा कुशाग्र के क्वेश्चन सिलेक्शन में। तुम लोग को पता है बेटा 70 में पेपर में 88 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, हमारे को 18 मार्क्स के क्वेश्चंस ऑप्शनल होते हैं, एक 14 मार्क्स का तो फुल ऑप्शनल है और एक इंटरनल चॉइस है। तो सबसे पहले लास्ट में आईसीआई क्या डाल देता है बेटा, रिजल्ट ओवरव्यू डाल देता है। आजा भाई, ठीक है, हाँ ये आ रहा है बेटा कुशाग्र का रिजल्ट ओवरव्यू। रिजल्ट ओवरव्यू ये तुम्हारी आंसर शीट में जब लिखोगे तब नहीं आएगा, ये लास्ट में ऐड होता है। तो रिजल्ट ओवरव्यू में अगर हम बात करें तो आइए समझते हैं इसने कौन सा क्वेश्चन किया। अवॉर्डेड मार्क्स जो दिखा रहा है, अवॉर्डेड मार्क्स जो दिखा रहा है वो दिखा रहा है कितना, वो दिखा रहा है सर 55। सबसे पहले कंपल्सरी क्वेश्चन आईसीआई ने लिख दिया है कि बॉस सुनो, फर्स्ट क्वेश्चन तो हमारा कंपल्सरी था और उसमें कुशाग्र 14 मार्क्स में से 10 लाया है। इनफैक्ट शुरू के दो में वो 14 में से 10-10 ही ला पाया, 4-4 नंबर तो यहीं पे कटे। समझते हैं किसमें कितने नंबर आए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 जो कंपल्सरी था उसमें जो 1A है 4 मार्क्स का था, उसमें सिर्फ 1 मार्क मिला है। 4 मार्क्स का दूसरा था उसमें पूरे 4 में से 4, 3 मार्क्स का था उसमें सिर्फ 2 नंबर मिले हैं, 1 नंबर कटा है, 3 यहां पे कटा, 1 यहां पे कटा, 4 नंबर यहां पे इसके कट गए थे। उसके बाद कुशाग्र के जो सेकंड क्वेश्चन था उसमें 14 में से 12 आए हैं, क्योंकि एक एक नंबर जो है 2A and 2B वहां पे कटा है। और इसका कारण बहुत नॉर्मल, बहुत छोटा सा कारण है, वो भी हम अभी जब क्वेश्चंस देखेंगे। इस तरीके से पूरे इसके थर्ड में भी 14 में से 10 है, फोर्थ तो 0 लाया, नहीं सर 0 नहीं लाया, ये ऑप्शनल में छोड़ दिया इसने। फोर्थ वाले क्वेश्चन को इसने अटेम्प्ट नहीं किया, अलाउड है, बिल्कुल अलाउड है।
फिफ्थ वाले में भी 14 में से 10, और सिक्स्थ वाला जो मैं हमेशा कहता हूं, मेरे को पर्सनली भी लगता है कुशाग्र को भी लग रहा होगा कि सर ये सबसे इजी क्वेश्चन आता है, इसको तो अटेम्प्ट करना ही चाहिए। तो 14 में से 13 लाया, सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन जो 6A है उसमें एक नंबर कटा है, बाकी कहीं नहीं कटा। तो आइए इसके आंसर शीट को शुरुआत से अपन देखते हैं कि किधर किधर क्या क्या उसने काम किया है, कैसे काम किया है। चलिए, तो सबसे पहले कुशाग्र ने 1 को अटेम्प्ट ही नहीं किया। ठीक है, कंपलसरी है, लेकिन ये जरूरी थोड़ी है सर कि मैं शुरू से ही अटेम्प्ट करूं, मैं बाद में भी कर सकता हूं। तो 1 को जब अटेम्प्ट किया, क्वेश्चन नंबर 5, 1 को नहीं 5A को अटेम्प्ट किया। 5A में बहुत ध्यान से देखने वाली क्या चीज है बेटा, समझो इसने क्या किया। देखो यहां पे डॉट डॉट लगाया, जो हम हमेशा कहते हैं आप लोग को पॉइंट वाइज आंसर लिखना है आईसीआई को, और कुछ ज्यादा नहीं चाहिए, और रनिंग हैंड अंडरलाइन करते जाना है। अपने को नहीं चाहिए कि एग्जामिनर पूरा का पूरा आंसर देखे। जो इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे पहली इंपॉर्टेंट चीज मेरे को इस क्वेश्चन में क्या लगी, as per section 53 company can not issue share at discount except sweat equity share, उसने ये लिखा दिया। आईसीआई ने बोला भैया पहली चीज क्या थी, पहला की चीज क्या था, अगर बच्चे ने कैनॉट इशू लिख दिया तो नंबर दे देने हैं। स्टेप वाइज मार्किंग होती है, ये तुम लोग को पता है, एक एक स्टेप के आईसीआई बताता है अगर बच्चे ने ये शब्द लिखा तो नंबर देना, नहीं तो नहीं देना। तो 1 बस सीधा टिक आ गया और कुछ पढ़ ही नहीं रहा इन सब चीजों की। यहां पे क्रॉस लगाया है, क्यों क्रॉस, ये गलत नहीं है बेटा, ये है कि हमें चाहिए ही नहीं था सर, हमें तो कैनॉट इशू पे नंबर देने थे। तो सेंटेंस बनाया, कैनॉट इशू को उसने अंडरलाइन कर दिया और अंडरलाइन करते ही उसको एक नंबर यहां पे मिल गया। दूसरा, a company is issuing share other than ये वो इनको नहीं चाहिए था, ये हमें पता नहीं लगेगा बेटा क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। तो ये लिखने का तरीका एकदम सही है, आपको जितना भी आता है ना लिख दो। You don't know कि ऐसे किसको कीवर्ड बना रहा है अपने आंसर की में, हम अपने क्लासेस में तो बताते ही हैं। फिर आईसीआई ने बोला पर सर मैं दूसरा नंबर कहां दूंगा, पेनल्टी पे। कुशाग्र ने कितने अच्छे से, सर देख लो एग्जामिनर, पेनल्टी जो है ना वो यहां पे लिखी है और पेनल्टी का अमाउंट बहुत साफ साफ, कुछ ज्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं, 5 lakh amount raise through issue, जो भी लोअर हो, लोअर को इसने फिर से अंडरलाइन कर दिया कि तू ऊपर का मत पढ़ना भाई, सिर्फ लोअर को देख ले। फिर क्या हुआ, फिर यहां पे आओ, यहां पे टोटल 2 नंबर मिले हैं क्वेश्चन नंबर 5A में, टोटल ही 2 नंबर, 4 नंबर का था क्योंकि ये सब आईसीआई को नहीं चाहिए था या कुछ एक्स्ट्रा चीज चाहिए थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा क्वेश्चन 5B। Again तुम देख रहे हो ये डॉट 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 डॉट, यानी क्या, ये पॉइंट वाइज लिख रहा है। मैं तुम लोगों से उम्मीद करूंगा तुम 1 2 3 4 लिख के आओ, तुम्हारे दिमाग में ये सेट होना चाहिए। अच्छा सर मैंने इसके 3 ही पॉइंट लिखे हैं, 4 नंबर का था ये, एक आध जगह मैंने इसकी आंसर शीट में ऑब्जर्व किया, उसको आता होगा पक्का, लेकिन डॉट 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 की वजह से शायद कैलकुलेशन में कुछ मिस्टेक हो गई, उसको पक्का ही आता होगा, उसने एक पॉइंट नहीं लिखा, इस वजह से नंबर गया। तो आइए 5B के आईसीआई ने बोला पहले ही स्टेप के 2 नंबर है सर, दोनों स्टेप में क्या है एग्जाम्पल, ये पूरा क्वेश्चन किसका था भाई, एग्जाम्पल का था। और तुम लोग को मैं क्लास में बोल रहा हूं सुनो, आईसीआई ने कोई 10-12 जगह मैक्सिमम आपको एग्जाम्पल दिए पूरे सिलेबस में, उसमें से 2 क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। देखो एक क्वेश्चन यहां पे भी आया था, examples of cost not forming part of the cost of PPE, chapter number 5 से ये सवाल आया हुआ है। और सिर्फ एग्जाम्पल एग्जाम्पल, तुम हमेशा बोलते हो सर इतना सा लिखने से नंबर मिलेंगे, तुम देख रहे हो 1 2 और 3, 3 शब्द लिखा है पहले सेंटेंस में, नंबर मिला है। कॉस्ट ऑफ इनॉग्रेशन और ओपनिंग 2 लाइन भरी है, फिर 4-5 शब्द लिखे हैं, पूरा नंबर मिला है। तो फिर कह रहा हूं आईसीआई को है ना वो वजन नहीं चाहिए तुम्हारे आंसर शीट में, ये छोटे छोटे आंसर लिख रहा है बेटा, लाइनें छोड़ छोड़ के। तुम देख रहे हो कि इसकी हैंडराइटिंग भी इस तरीके की है कि ये थोड़ा कम भी लिखता है लेकिन बड़ा बड़ा दिख रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बड़ा या छोटे से, तुम्हारा कंटेंट होना चाहिए उसका। तो पॉइंट वाइज इसने आंसर लिख दिया, यहां पर भी पॉइंट वाइज है। फिर 5C 3 number का था, 3 नंबर में बहुत सिंपल क्वेश्चन आ गया था, फंडामेंटल प्रिंसिपल, इसने 1 2 3 लाइन में लिखा कुछ भी, लेकिन ऐसा कहता सर मुझे वो नहीं भी लिखता ना तो भी कोई दिक्कत नहीं थी। हाँ हमारा मन करता है हम जरूर लिखेंगे, लेकिन वही फंडामेंटल प्रिंसिपल सीधे सीधे लिख दिए। और इन the given case उसने कौन सा, इसके फंडामेंटल प्रिंसिपल पूछे नहीं थे, सीधा केस था कि इसमें कौन सा फंडामेंटल प्रिंसिपल टूट रहा है। तो वायलेशन, पहला प्रिंसिपल ऑफ ऑब्जेक्टिविटी टूटा, दूसरा ऑब्जेक्टिविटी को वो अंडरलाइन करना भूल गया था, लेकिन thank God examiner ने देख लिया, उसको बाद में याद आ गया कि कॉन्फिडेंशियलिटी वाला प्रिंसिपल टूटा था, उसने कॉन्फिडेंशियलिटी को अंडरलाइन कर दिया, उसके नंबर मिल गए सीधा सीधा। और एक तीसरा वाला भी था, उसको भी उसने यहां पे लिख दिया, ठीक है। फिर थर्ड वाला ये रहा, professional competence and due care, इसमें भी इसको पूरा पूरा 3 नंबर 5C में मिल गए। नेक्स्ट हम आते हैं 5D के अंदर। 5D में भी तुम फिर से ध्यान देना बेटा, ये रनिंग हैंड अंडरलाइन करे जा रहा है, पॉइंट वाइज लिखे जा रहा है, और जो चीज हमने अपने चार्ट में दी थी ये वही चीज को सेंटेंस फॉर्म में कर रहा है। ये हम अपनी क्लासेस में भी तो कर रहे हैं, पॉइंट याद करते हैं, चार्ट को याद करते हैं, सेंटेंस फॉर्म में हम इसको पढ़ते हैं। बस मैं तुम्हें एक जगह अभी इस वाले में दिखाना चाहता हूं जहां पे उसके नंबर आने चाहिए थे लेकिन उसके नहीं आए। आने क्यों नहीं आए? क्योंकि सर उसने है ना वो डॉट डॉट लिखा था ना, ये डॉट डॉट कर रहा है ना, उसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई और एक डॉट कम लगा दिया, मतलब एक पॉइंट कम लिखा, सिर्फ उस वजह से नंबर कटे। तो determining there is the need of quality, ये वाला नहीं था सवाल। 6A में 3 नंबर मिले हैं, 4 नंबर का था, 4 नंबर का था, कितने पॉइंट लिखे हैं इसने सर? एक पॉइंट यहां पे दिख रहा है, एक पॉइंट यहां पे दिख रहा है, एक पॉइंट हमें यहां पे दिख रहा है। 4 नंबर का सवाल था, कुशाग्र ने 3 पॉइंट लिखे, फिर कंक्लूजन पे आ गया। एक पॉइंट और लिख देता, एक पॉइंट और जो है उसको याद है तो 4 में से 4 आ जाते, लेकिन बहुत नंबर लेके आया है। तुम्हें फिर देख रहे हो, तुम बार बार देख रहे हो कि सुनो सर ये सब जो कंक्लूजन वंक्लूजन है इसके नंबर नहीं दे रहा है आईसीआई, लेकिन तुम फिर भी लिख के आओगे बेटा। क्यों लिख के आओगे कंक्लूजन में? क्योंकि हमें नहीं पता किस समय। एक सवाल है यहां पे जहां पे कंक्लूजन का भी एक नंबर दिया है, तुम्हें एग्जैक्ट सेम पैटर्न जो है, एग्जैक्ट सेम पैटर्न जो है वो करना है। यहां पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट गारंटी वाला का सवाल था, फिर से अंडरलाइन उतना उतना ही लिख रहा है, 2 नंबर इतने से लिखने के मिल गए और टोटल 4 नंबर यहां पे आया है। 2 नंबर इतने से लिखा, 2 नंबर का इतने से। पहला सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में लिखा, गिवन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, और दूसरा स्टेट गवर्नमेंट, दोनों ही चार्ट में से एग्जैक्ट वर्डिंग लिखी हुई है। आगे मैं आप लोग का और समय नहीं लूंगा क्योंकि सेम चीजें इसने आगे भी रिपीट की है और आप उम्मीद कर रहे हो नेक्स्ट हमारे FMSM के वीडियो का भी वेट कर रहे हो, इसी में तो है। तो जल्दी से ये आंसर शीट्स डाउनलोड करके रख लेना, अपने पास सहज के रख लेना। और हमारी गूगल जो ड्राइव लिंक है ना, उसमें इनफैक्ट मैं दूसरे जो हैं जिन्होंने भी 55 मार्क्स या ज्यादा स्कोर किए हैं उनकी भी आंसर शीट डाल दूंगा। अगेन सेम कॉन्सेप्ट है, important concept, underline, point wise आपको लिखना है, that is it. चलिए thank you.
Hi champs, मैं आपका दोस्त ये सुनील आप सबके सामने आ गया हूं अब FMSM के पेपर का रिव्यू लेकर। जी हां, हमारे कुशाग्र ने जो AIR 1 है उसने अपने FMSM में पेपर में प्रेजेंटेशंस क्या रखी या उसने क्या नया करा जिससे कि उसने इतना ब्रिलियंट स्कोर करा। तो आइए अब हम उसकी सर्टिफाइड कॉपीज को एक बार देख लेते हैं, सो that इससे आपको इनपुट मिल सके कि यार अपन को क्या क्या नहीं करना है और क्या क्या करना है, what to do and what to avoid. दोनों पॉइंट्स आपको बिल्कुल प्रेजेंटेशन वाइज क्लियर होने चाहिए, राइट। तो चलिए देरी किस बात की है, लीजिए बेटा सबसे पहले OMR sheet. भाई OMR sheet की अगर मैं बात करूं तो OMR sheet में सेक्शन ए में पूरे पूरे 15 नंबर, सेक्शन बी में पूरे पूरे 15, भाई के 30 में से 30 है OMR में, दिख रहा है पूरे पूरे एकदम करेक्ट आंसर है। तो ये देखिए बेटा आपका सबसे पहला FM का OMR और SM का कुल मिलाकर ये पूरा का पूरा आंसर बेटा इसने कर दिया and he has secured 30 out of 30 marks. तो पूरे के पूरे 30 नंबर इसको OMR में भाई को मिल गए हैं, है ना। ये बात तो ठीक हो गई सर। OMR में तो देखो ज्यादा कुछ करना नहीं है, तो जो आपको कैलकुलेशंस करनी है केस स्टडी की वो आपको अपने आंसर में करके और फाइनली सर्कल करना है। तो इसमें एज सच कुछ प्रेजेंटेशन वाला पार्ट है नहीं। अब बात करते हैं FMSM की। बेटा इसके दो पार्ट्स हैं, तो इसके लिए आपको दो आंसर शीट्स मिलेंगी।
एक में आपको FM करना होगा, दूसरे में SM करना होगा। दोनों की आंसर कॉपी अलग अलग होगी, मतलब जो आंसर की की जो बुकलेट होती है जिसपे आप आंसर लिखते हैं वो बेटा दोनों का अलग अलग होगा, 6A अलग होगा, 6B अलग। तो पहले मैं चलता हूं FM वाले पार्ट पर, that is the practical part जिसको हम ज्यादातर बोलते हैं, है ना, कि भाई इसमें तो सारा न्यूमेरिकल ही है। तो देखिए बेटा, सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन की heading will be in the centre. तो पहली बात, आप जो लिखें वो बेटा इस तरीके से लिखें कि एग्जामिनर को विजिबल हो। विजिबल का मतलब है वो आराम से रीडेबल हो। मैं हमेशा बोलता हूं अगर किसी बच्चे की राइटिंग में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है तो don't matter बेटा, थोड़ा स्पेस दे के लिखो, अपनी राइटिंग में हल्का सा स्पेस बढ़ाओ, हल्का सा स्पेस बढ़ाओगे आपकी राइटिंग भी इजीली विजिबल हो जाएगी। बहुत बार ऐसा ऑब्जर्वेशन रहता है कि विजिबल राइटिंग करने के लिए बेटा ये काम आपको करना पड़ेगा। तो आपके पास सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2A आपके पास है, जिसमें आया cost of equity share capital, भाई ने निकाला, हेडिंग डाली एज पर CAPM, पहले कॉन्सेप्ट लिखा, इसने यहां पर एक्सप्लेन भी कर दिया सबका क्या क्या मतलब है, क्योंकि एग्जामिनर ने जो जो बोला। मैं हमेशा बोलता हूं बेटा जब भी आप एक बार कोई भी वर्ड्स लिख रहे हैं, शॉर्ट फॉर्म लिख रहे हैं, मेक श्योर आप उसकी डिटेलिंग जरूर दें। बच्चे कहते हैं सर पेपर पूरा नहीं होता हमारा इतनी डिटेल में, बेटा सबका होता है, हर बच्चा आप ही की तरह पेपर दे रहा है, तो प्रेफर टू गिव this. और आपकी स्पीड अगर कम है तो स्पीड कैसे बढ़ेगी? प्रैक्टिस से बढ़ेगी। The more you practice the better you will become in the speed, right. जैसे कि हम हमेशा कहते हैं क्रिकेटर्स खेलते खेलते प्रैक्टिस करते रहते, तभी तो वो फाइनल एग्जाम में अपने फाइनल मैच में एकदम झकास परफॉर्मेंस देते हैं। सेम वे आपके साथ है, practice and that will increase your speed, right. चलिए, तो पहले आपको दिख रहा है प्रेजेंटेशन, फिर KE के कैलकुलेशन कर दी वैल्यूज डाल के, तो फाइनली कंक्लूजन भी लिख दिया। हम इसको अवॉइड कर सकते थे, हम इसको यहीं पर लिख के इक्वल टू KE लिख के डायरेक्ट भी लिख सकते थे, that could have been possibility. फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की कैलकुलेशन करी, दिख रहा है बेटा रिडीमेबल वैल्यू है, तो रिडीमेबल वैल्यू के यहां पर सारे नॉमेनक्लेचर लिख दिए। नॉमेनक्लेचर मतलब किसका क्या मतलब है। ये लिखने के बाद बेटा इसने अपना आंसर कैलकुलेट कर दिया, यहां पर प्रेजेंटेशन दे दिया। स्टेप वाइज मार्किंग चल रही है अगर आप देखेंगे, so it's a step wise marking which you are getting. फिर we have got convertible debenture, उसकी बेटा कैलकुलेशन करी एंड then उसका भी नॉमेनक्लेचर एंड पूरा वही कैलकुलेट करा, मार्केट वैल्यू निकाला, कैश निकाला, रिडीमेबल वैल्यू हायर। तो यही प्रेजेंटेशन आपको क्लास में करवाता हूं मैं। Similar way we do in the class, बिल्कुल सेम टाइप से प्रेजेंटेशन हम देख लीजिए। मार्क्स आपके सामने है, स्कोर आपके सामने है, रिजल्ट्स आपके सामने है। सो बच्चा you have to trust and you have to practice, these two things are to be done. तो ट्रस्ट रखिए और प्रैक्टिस करिए, believe me you are going to be doing amazing in your exams. ठीक है बच्चा, आगे बढ़ते हैं, यहां पर कुछ कैलकुलेशन एरर हो गई, ठीक है सर हो गई, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट बेटा रिटेन्ड अर्निंग की कॉस्ट निकाली, we have got this. उसके बाद टर्म लोन की कॉस्ट निकाली, KD2 पूरा का पूरा निकाल लिया, ठीक है। अब देखो there is no difference between redeemable value issue price, तो डायरेक्टली लिख दिया, आप कर दो, कोई इशू नहीं है, बिना इसके भी लिख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है बच्चा। चलो ये हमारा लॉन्ग टर्म लोन आ गया, पूरे मार्क्स मिल गए, खत्म कहानी। आते हैं बेटा 2B पर। 2B अगर देखें तो ये आपका लीवर्ड अनलीवर्ड फर्म, ये आपका बेटा वैल्यू ऑफ फर्म आ गया। तो ये आपके पास कौन सा क्वेश्चन आ गया, <clears throat> ये आपके पास आर्बिट्रेज Process का क्वेश्चन है, आर्बिट्रेज Process का क्वेश्चन है मेरे दोस्त। देखिए बेटा दोनों की वैल्यू निकाली, पहले हेडिंग डाल के जैसे अपन करते हैं, पूरा पूरा सेम प्रेजेंटेशन। उसके बाद बेटा टोटल इन्वेस्टमेंट आ गया, लीवर्ड से अनलीवर्ड में जा रही है तो विड्रॉल ऑफ इक्विटी आ गया सारा का सारा, एंड सो ऑन, बोरोइंग भी आ गया। अब ध्यान से ऑब्जर्व करें, अगर कहीं कटिंग भी हो रही है तो बेटा उसको ठीक से प्रेजेंटेशन करा जा रहा है, ऐसा नहीं है घस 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 उसमें पूरा एज दिखना जाए ना, नॉर्मल कटिंग है, प्रेजेंटेशन है, it's fine बेटा। आप देखिए पूरी प्रेजेंटेशन के साथ हेडिंग्स डली हुई है, particulars, amount, it is same as we do. थोड़ी सी एक शिकायत है इससे कि इसने वर्टिकल लाइंस नहीं डाली, यहां पर एक लाइन और डल जाती स्किल से तो प्रेजेंटेशन और निकल कर आती, but it's fine, he has done what he was supposed to done. ठीक है, अब हम पोस्ट एनालिसिस से ज्यादा कुछ करेंगे नहीं, बस आप सीखें कि आपको क्या क्या अवॉइड करना है और क्या क्या बेटा ध्यान रखना है पेपर में। तो finally he has got cutting हुई, आंसर दिया, पूरे मार्क्स मिल गए, स्टेप वाइज मार्किंग हो गई, पूरे एकदम नंबर डन हो गए। ठीक है बेटा, जहां कैलकुलेशन है न्यूमेरिकल की ब्रैकेट में करके दिखाई जा रही है, सो that अपनी कैलकुलेशंस पर भी कोई भी इंपैक्ट ना आए, एग्जामिनर को पता हो कि भाई मैंने कैलकुलेशन कैसे करी है, मैंने अपना आंसर किस प्रकार से निकाला है, तो ये एग्जामिनर को बताना है। तो you can say this is kind of a working note और the workings which you have to present, right. और देखते हैं बेटा आगे, ये देखिए 3A आया, एनपीवी का क्वेश्चन है, एनपीवी निकाल दिया, पहले पीवीसीओ निकाला, फिर इनफ्लोज आए और उसके बाद आपका फाइनल एनपीवी आया। अब इसके लिए बेटा यहां पर इसने लिख दिया, अपन ने वर्किंग नोट नंबर 1 बनाया है। अब वर्किंग नोट नंबर 1 पर चलेंगे। पहले तो कंक्लूजन लिखना जरूरी है। आपसे पूछा गया था एनपीवी के बेस पर क्या करें, इस क्वेश्चन में है तो इसने लिख दिया एनपीवी पॉजिटिव है, रिकमेंड कर दो रिप्लेसमेंट। एनपीवी पॉजिटिव है तो रिकमेंड कर दो, क्यों कर दो बेटा? क्योंकि पॉजिटिव है भाई। अब अगर ये ना लिखे तो क्या होगा? तो बेटा आपका आंसर अधूरा लगेगा, जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी ही नहीं हो पाई है। तो जब वो पूरी ही नहीं हो पाई है तो यहां पर मामला क्या हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। तो इस मामले से बचने के लिए आपको बेटा यहां पर कंक्लूजन लिखना मैंडेटरी है। फिर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, पहले कॉन्सेप्ट फिर आंसर, फिर डिस्काउंटेड पेबैक पीरियड मांगा था बेटा, वो भी इसने निकाल कर दे दिया पूरा का पूरा।
ठीक है, क्योंकि इसका कोई ऐसा कोई फॉर्मूला है नहीं ऑफिशियली, वो हमने आपको लिखवा रखा है, तो बेटा इसने डायरेक्ट कर दिया, that's totally fine, it's एकदम एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ जाते हैं बेटा। अब देखिए वर्किंग नोट आपको बताया था अभी ऊपर, cash inflow from operations working note के थ्रू निकाला, ये रहे बेटा पूरे के पूरे वर्किंग नोट, प्रॉपर तरीके से प्रेजेंटेशन, ये profit before tax, tax adjust हुआ, कैश फ्लो। आपको मैंने दो तरीके बता रखे हैं कैश फ्लो के, जो बच्चे पढ़ चुके हैं, या तो आप पीबीडी माइनस टैक्स कर दीजिए, तो भाई ने बेटा यही करा, टैक्स को बोल दिया बी और पीबीडी को बोल दिया ए, तो डायरेक्टली ए माइनस बी करके कैश फ्लो आ गया। जरूरी नहीं है हम हर बार पैट वापस डेप्रिसिएशन इतनी मेहनत करें, we can do the things, ये आपको मैंने क्लास में समझाया भी हुआ है। चलिए आगे देखिए बेटा, इंक्रीज इन डेप्रिसिएशन आपके पास निकल गया इंक्रीमेंटल, और ये आपके पास सारा का सारा इसने अपना एक स्पेसिफिकेशन दे दिया कि देखो यार मुझे कंफ्यूजन है तो मैंने जो माना है वो मैं यहां पर लिख रहा हूं, मैंने जो माना है वो मैं यहां पर लिख रहा हूं कि भाई देखो ये मैं मान के चल रहा हूं और मैं ये अपना आंसर दे रहा हूं। ठीक है बेटा, और देखिए अब 3B भाई ने गलत कर दिया, कोई बात नहीं बेटा, गलती हो सकती है, आपके पेपर में भी हो सकती है, इसने कुछ एरर करा है तो जिस वजह से इसे 0 नंबर मिला यहां पर, कोई बात नहीं सर, ये फिर 1A आ गया। अब देखो कोशिश ये करनी है कि आपको हमेशा ये करना है, इनफैक्ट मैं तो कहूंगा अगर आप क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले पूरा 1 लिखिए, उसको कंप्लीट करिए, 2, 3 एंड सो ऑन। ये बेटा आपका रेशियोज का क्वेश्चन आ गया। देखिए आप प्रेजेंटेशन देखिए बेटा, same presentation as we do, यहां इसने गलती कर दी कुछ लिखने में, उसको ठीक कर दिया काट के, परफेक्टली फाइन। आप देखिए बेटा यहां से सीखने का पर्पज ये है कि देख बेटा गलतियां हो सकती हैं, गलतियां हो सकती हैं, बट उनको सही तरीके से एड्रेस करना पड़ेगा ताकि आप अपने एग्जाम में एकदम परफेक्ट काम कर सको। ठीक है बेटा, ये देखिए बेटा पूरा का पूरा आंसर, ये 1B आ गया, लिवरेज और ईपीएस का क्वेश्चन, ये रहा बेटा आपका EPS DFL DOL। Next we have this is the answer, increase वगैरह वाला। नेक्स्ट बेटा आपके पास काम खत्म। तो यहां पर आकर भाई का एफएम का पेपर पूरा का पूरा निपट गया बेटा, he has done FM. अब बात करते हैं एसएम। स्पेशली बच्चा चाहता है बेटा सर थ्योरी का दिखा दो, इसका थ्योरी में इसने क्या जादू कर दिया। तो बेटा थ्योरी देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन 8A करा, यही आपको समझाता हूं बेटा। पहले हेडिंग बनाओ, छोटे छोटे पैराग्राफ, ज्यादा बड़े नहीं, प्रेफरेबली आप एग्जाम्पल भी दो। यही बातें आपको बेटा मैं एसएम में समझाता हूं। और देख लीजिए आपके पास किस तरीके से है। पहले हेडिंग डाली है, फिर इंपॉर्टेंस लिख दिया, टाइप ऑफ चैनल्स आपके पास जो होते हैं, और उनको बेटा दो दो लाइन में एक्सप्लेन कर दिया।
जितनी बातें आपको समझाई थी बेटा वही बातें यहां पर पूरी की पूरी फॉलो हो रही हैं। फिर 8B आ गया, छोटे छोटे पैराग्राफ जैसे आपको मैंने समझाया भी है, पॉइंटर्स में दो ज्यादा बेटर है बेटा। जितना क्रिस्प और जितना पॉइंटर्स में लिखोगे पढ़ने वाले को भी इजी रहता है। देखिए बेटा छोटे छोटे पैराग्राफ, कोई ज्यादा बड़े नहीं, ताकि पढ़ने वाले को समझ में आए कि भाई लिखा क्या है। और देखिए बेटा पढ़ के समझ में आ जाता है कि आपके पास क्या लिखा है बच्चे ने। और ये देखिए प्रेजेंटेशन कटिंग हुई, कोई बात नहीं। अगर आप थोड़ा सा यहां पर देखेंगे इसका राइटिंग पार्ट भी सही है, प्रेजेंटेशन अच्छी है, क्लियरली पढ़ा जा रहा है लिखा क्या है। बहुत बार ऐसा होता है पढ़ा ही नहीं जा रहा, बच्चे की इंग्लिश लिखने का तरीका ऐसा होता है कि पढ़ा नहीं जा रहा। मैं बार बार बोल रहा हूं थोड़ा सा इंप्रूव करिए। I know writing नहीं सुधार सकते हैं बहुत सारे बच्चे, तो थोड़ा स्पेसिंग दीजिए ताकि वो पढ़ा जाए, विजिबिलिटी बने आपकी। ठीक है बाबू। देखिए बेटा ये रहा पूरा आंसर, पूरे एकदम बढ़िया से नंबर 6A देख लीजिए। पहले स्टेटमेंट लिख दिया क्या है, फिर उसके reasons, I do not agree, ये बेटा केस स्टडी वाला क्वेश्चन आ गया। तो पहले इसने लिख दिया कि भाई मैं एग्री नहीं कर रहा, क्यों नहीं कर रहा, उसके रीजंस दे दिए बेटा कि what are the reasons जो अपन यहां पर कहते हैं। हेडिंग लिखी, उसका छोटा सा एक्सप्लेनेशन, हेडिंग छोटा सा explanation. This is what we always do, this is what we always do. I hope बेटा समझ में आ रहा है। So this is how the presentation in the theory part would be there. मैंने एक आंसर शीट देखी, उस बच्चे ने अपनी प्रेजेंटेशन में इतनी गलतियां कर रखी थी, इतनी कटिंग कर रखी थी, फिर वो बच्चा कहता सर मुझे मार्क्स क्यों नहीं मिले। बेटा उसकी आंसर शीट में समझ ही नहीं आ रहा था लिखा क्या है। इनफैक्ट अगर मैं पेपर चेक कर रहा हूं तो मुझे भी समझने में, पढ़ने में दिक्कत हो रही थी। एक लाइन लिख के कटिंग, फिर कटिंग, फिर पता ही नहीं कहां से लिख रहा है, कहां कटिंग हो रही है। बहुत ही क्लमजी सी आंसर शीट थी। तो बेटा ये गलतियां आपको अवॉइड करनी है, इसके लिए प्रैक्टिस करिए, क्वेश्चंस को लिखिए, मॉक टेस्ट दीजिए जो हम हमेशा बोलते हैं, उससे ये इंप्रूवमेंट आपके अंदर आएंगे। You will get to improve on these things. और जैसे जैसे बेटा ये इंप्रूव होता जाएगा काम आपका आसान होता जाएगा। देखिए बेटा सब कुछ एकदम बढ़िया तरीके से, देखिए बेटा यही आपको बोलते हैं। 5A में आ गए, ये देखिए बेटा आपके पास मैकेंसी के 7S बता दिए, हार्ड एलिमेंट उसके एक्सप्लेनेशन दे दिए, सॉफ्ट एलिमेंट शॉर्ट में एक्सप्लेनेशन, एकदम बढ़िया तरीके से प्रेजेंटेशन। तो देखो खेल यहां पर अगर मैं बात करूं प्रेजेंटेशन का, कीवर्ड्स का, इन सब का मेन खेल है, इन सब का बाबू मेन खेल है। तो अगर आप इस मेन खेल को समझते हैं तो आपके लिए काम बहुत आसान हो जाता है। अगर आप इसको नहीं समझेंगे तो बाबू दिक्कत तो आएगी। ये देखिए बेटा 5B, पहले आपके पास अपना आंसर प्रेजेंट करा, उसके रीजंस बता दिए, that's all बेटा, काम खत्म, मार्क्स मिलते जा रहे हैं। So this is how the student is going to get the marks. I hope बच्चा पहले अब आपको प्रेजेंटेशन भी समझ में आ गया होगा। That's all about this. यहां पर आकर बेटा बच्चे का पेपर हमारे पास कंप्लीट हो गया।
तो मैं उम्मीद करता हूं अब आपको एफएम और एसएम के सारे इनपुट्स मिल गए होंगे कि आपको किन बातों का ध्यान रखना है और किन बातों से बचना है। आप इन दोनों पॉइंट्स पे फोकस करके काम करिए और अपने कमिंग एग्जाम में बहुत अच्छे से परफॉर्म करिए, ठीक है। चलिए, wishing you all the best for your upcoming exam. अभी के लिए नमस्कार, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, क्योंकि अंत में पढ़ाई काम आओगी बेटा और कुछ नहीं आएगा। सो अभी के लिए बाय बाय दोस्तों।